बिसमिल्ला रह्माने रहीम, अस्वाइकूम, बच्वेलकम टू थर्ड लेक्चर, इसे पहले वाले लेक्चर में हम वेक्टर्स के बारे में पढ़ चुके हैं, कि वेक्टर्स क्या होते हैं, हमने कहा था वेक्टर्स ऐसी क्वांटिटीज हैं, जिनकी मैगनिचूड होती हैं जिनके पास units के साथ साथ direction भी होती है, then हमने देखा वेक्टर्स को represent कैसे करते हैं, तो वेक्टर्स को हम symbolically represent करते हैं, alphabets की मदद से, a, b, c, हमने कहा था, written form में, हम उसको with and arrowhead alphabets को represent करें, तो वो vector quantities हैं आपके पास, graphical representation देखी, तो हमने कहा, vectors are graphically represented by a straight line, एक straight line, जो length of the line है, वो magnitude को represent करती है, और arrow direction को show कर रहा होता है, इन जीज़ों को understand करने के बाद, अब जो next topic हमारा है, और बहुत important topic हमारे पास है, वो है, rectangular या, इसका second नाम है, cartesian coordinate system, तो हमारे पास जो topic है, rectangular coordinate system, या cartesian coordinate system, दो नामों से हम इसको represent करते हैं, इसको समझने से पहले, जो सबसे प आपास है, coordinate axis, coordinate axis क्या होते हैं, coordinate axis की definition यहाँ पर हमने लिखे हुए है, to reference line drawn at right angle to each other, to reference line, reference mean हमने कोई specific line draw की है, at right angle, right angle का मतलब यह है कि यह जो angle बना रही होंगी, वो angle कितना होगा, 90 degree का जाविया या 90 degree का angle form का रही होंगी, तो अगर हम दो lines draw करें, जिनके दरम्या 90 degree का angle ह तो वो coordinate axis form करते हैं, जैसे हमारे पास, यहाँ पर यह हमारे पास जो पहली diagram मौचूद है, अगर हम इस diagram में देखें, तो हमने दो lines draw की है, एक हमने horizontal line draw की है, जिसको हमने X axis का नाम दिया हुआ है, एक vertical line draw की है, जिसको हमने Y axis का नाम दिया है, यह दो line हमने draw की है, और इन द दो लाइनों की दर्मियान आप देख सकते हैं यह जो एंगल बन रहा है वो कितना एंगल बन रहा है 90 डिगरी का एंगल बन रहा है तो दो रेफनेस लाइन हमने ड्रा की 90 डिगरी नवे जाविये के ऊपर तो यह आपके पास coordinate axis फॉर्म कार रहे हैं horizontal line x-axis कहलाती है vertical line आपके यह पास y-axis कहलाती है next two cheese हमारे पास है यह तो हमने देख लिया coordinate axis क्या है उसके बाद next term है जिसको हम कहते हैं जी origin origin क्या है the point of intersection of coordinate axis जहां पर coordinate axis intersect कर रहे हैं intersect का क्या मतलब होता है कता करना काटना जहां पर coordinate axis intersect कर रहे हैं यह वो point है जहां पर horizontal and vertical line intersect कर रहे हैं उस point को हमने नाम दिया हुआ है origin का origin के उपर उसे represent करते हैं और यहाँ पे x और y की जो values होती हैं वो यहाँ पे 00 यानि यह वो point है जहाँ से हमारे axis start होते हैं तो यहाँ पर origin पे value है 00 तो यहाँ से हमने origin को देखा जहाँ पे दो line एक दूसरे को कता करती है coordinate axis intersect करते हैं that is named as origin यह तो हमने देखा coordinate axis और origin को तो अब rectangular coordinate system क्या है rectangular coordinate system यही जो आपको system नजर आ रहा है जिसमें आपके पास coordinate axis मौझूद है जिसमें origin मौझूद है यही system हमारा कहलाता है rectangular या cartesian coordinate system तो definition क्या है the system of coordinate axis ऐसा system जिसमें coordinate axis मौझूद हों उसको हम कहते हैं rectangular या cartesian coordinate system अब ये आपका एक short question है short question क्या पूचा जा सकता है आपसे define rectangular या पूचा जा सकता है define cartesian coordinate system तो उसमें आपने क्या करना होगा इन दोनों को define करना है और end पे बताना है ये system basically आपका rectangular coordinate system है with this नहकरा इसको समझने के बाद अब next हम आते हैं हमने देख लिया horizontal line is x-axis vertical line is y-axis अब origin के उपर तो value है 0-0 जब आप origin से move करेंगे towards the right direction जब आप right direction में move करेंगे तो 0 से value बढ़ना शुरू हो जाएगी और वो positively बढ़ेगी क्योंके 0 से origin से इस direction में आप जाएगे right direction में तो वो जो axis कहलाते हैं वो कहलाते हैं positive x-axis और अगर आप origin से left की तरफ move करें यानि इस direction में move करना शुरू कर दें value increase तो होगी लेकिन negatively increase होगी और इसको हम नाम देते हैं negative x-axis का तो origin से right positive x-axis origin से left negative x-axis y-axis की तरफ आते हैं और इजन से अगर हम जाते हैं उपर की तरफ यह आपका origin है और इजन से आप move करते हैं उपर की तरफ value y-axis के along increase होगी 1, 2, 3, up to so on लेकिन यह जो value increase होगी उसको हम कहेंगे positive y-axis और origin से अगर आप नीचे की तरफ जाएंगे तो that is negative y-axis होगे यह है हमारा rectangular coordinate system and coordinate axis अब हम चलते हैं next point की तरफ normally आपने terms दो रही होगी 1 dimension, 2 dimension, 3 dimension, 4, up to 7 तक normally यह dimensions हम different stages पे हम study करते हैं अब जो हमने study करनी है वो है 2 dimension 2 dimension या उसको हम plane भी कहते हैं 2 dimension को simple word में मैं समझाऊँ तो मैं कहूँँगा 2 axis 2 dimension means 2 axis ऐसा region जहां पे हमारे पास 2 axis involved हो that is known as 2 dimension 2 dimension या plane को हम define करते हैं any region between 2 axis ऐसा region जो 2 axis के दर्मियान में हो उसको हम नाम देते हैं 2 dimensional axis या हम उसको plane का नाम देते हैं तो हमारे पास अब देखें यह हमारे पास positive x, positive y, negative x, negative y यह basically planes मौजूद हैं x और y के दर्मियान यह जो space है this is plane यह आपके पास plane है यह आपके पास plane तो 2 axis के दर्मियान कोई भी जो region है उसको हम नाम देते हैं plane का अब देखें x, y, axis मौजूद है इनके दर्मियान में मैंने एक point ड्रा किया हुआ point P जिसके coordinates हैं A, B जिसके coordinates क्या हैं A, B यह मौजूद है plane के अंदर यह जो आपका point मौजूद है यह मौजूद है plane के अंदर अब यह point बना कैसे यह point बना ऐसे कि जब आपने A distance cover किया along x axis और B distance यहाँ से अगर हम देखें तो यह B distance covered किया along y axis तब जाके आपको यह point मिलता है तो यह point basically एक plane के अंदर एक distance covered है हमने क्या करना है जी हमारे पास next question क्या है question यह है how can you find out the direction of vector in plane मेरे पास यह point P मौजूद है मैं इसका vector draw करता हूँ और फिर मुझे बताना है कि मैं उस vector की direction को कैसे find out करूँगा तो सबसे पहले हम vector draw करते हैं हम यह समझ चुके हैं यह point हमें मिला कैसे अब हम vector draw करते हैं हम पिछले topic में पढ़ चुके हैं कि origin basically हमारी होगी initial position और यह कौन सा है final position तो इन दोनो points को हम मिला देंगे और arrow कहां पर आएगा arrow हमारा final position पर होगा तो now OP हमारे एक vector को represent कर रही है OP को हम कहेंगे representative line OP हमारे पास है representative line जिस vector को हमने represent किया suppose vector A है तो OP is the representative line of vector यानि OP वो line है जो vector A को represent कर रही है show कर रही है हमारे पास now vector हमने draw कर दिया भई हमसे तो बूचा गया है कि आप इस vector की direction को कैसे बताएंगे तो मैं यहाँ पर कहता हूँ इस vector की direction को हम बताएंगे angle theta की मदद से angle theta हमें बताएगा vector की direction वो बनेगा कैसे angle theta हमें बताएगा vector की direction और यह बनता ऐसे है कि अगर हम positive x-axis से anti-clockwise direction में rotate करें positive x-axis से anti-clockwise anti-clockwise गड़ी की मुखालिफ सिमत में, गड़ी की सुयां जिस direction में move करती है, that is clockwise, और गड़ी की मुखालिफ सिमत में जो अगर हम move करना शुरू कर दें, that is anti-clockwise, तो हमने क्या करना है, angle theta हमें बताएगा direction of the vector, और angle theta बनता कैसे है, अगर आप positive x-axis से anti-clockwise direction में move करें, जहां पे representative line को आ मुलते है आपका वो point, that is named as angle theta, हमने इसका आगे answer लिखा हुआ है, वो answer क्या है, the direction of vector in plane is given by angle theta, direction of vector हमें कौन बताता है, angle theta, वो कौन मनाती है, representative line of vector किस के साथ, positive x-axis के साथ, कौन सी direction में, anti-clockwise direction में, तो direction of vector in plane is given by angle theta, which representative line of vector makes with positive x-axis in anti-clockwise direction, तो जहां पे theta आएगा बेटा, आपके mind में ये चीज़ होनी चाहिए, कि theta हमेशा positive x-axis के साथ बनता है, और वो हमेशा किस के साथ बनता है, anti-clockwise direction में बनता है, theta को calculate कैसे करते हैं, इसको हम इंशाल्ला next हमारे पास एक topic होगा, उसमें understand क करते हैं, अभी इसका एक last point रह गया है, three dimension, उसको हम इंशाल्ला next lecture में discuss करेंगे, तो hopefully आपको ये चीज़ किलियर हो जाएगी, इंशाल्ला next lecture में मिलते हैं, thank you, Allah आफिस